अब आपके साथ शेयर कर रहें बहुत ज्यादा पसंद होता है आप अपने बच्छों के लिए आसानी सी इसको बना सकते हो बच्चे बहुत ज्यादा खुश हो जाएंगे तो इसको बनाना बहुत आसान तरीका तो एक बार जुरूर ट्राइ कीजिएगा तो चलिए देख ले आता टा लिया है तो इएक पाउडर का टेस्ट आएगा तो ये बहुत ज्यादा टेस्ट लगेगी इसको बंची ताइप का बनेगा अभी हम इसमें हनी डालेंगें और बंची यह हम क्लोड़ा दालेंगे इसमें एक छोटा चमच भी आप बढ़ा सकते हैं यह अगर आप ज्यादा हनी डालना है आप कंप लिए बढ़ा सकते हो दिदिद्द्ट चीनी डाल दिया तो इसमें एक चोटा तरमज निकालिया है अब हैं सबको अच्छे से मिक्स कर देंगे अच्छे से मिक्स कर देना है तो प्रेशपी पसंद आये तो रेशपी को लाइक से जरूर कीजिएगा मुझे ज्यादा से ज्यादा सपोर्ट कीजिएगा तरह तकि इसमें नहीं नहीं सिंपल रेशेपी आपके लिए ला सबँएं इससे बचलें इसे बहुत ज्यादा हो गरम दूद नहीं डालना है गरम होने के बाद थंडा हो गया है थंडा दूद हम इसमें यूज कर रहे हैं तो एक अप हम दूद का यूज करेंगे तो थोड़ा थोड़ा दूद इसमें डाल के इसका अच्छा सा बेटर बना लेना है तो थोड़ा थोड़ा दूद डाल के हमें बनाना है एक साथ आपको दूद भी डालना है इस बात का भी जुरूर ध्यान दीजिएगा तो इस से अच्छे से mix नहीं हो रहा है तो मैं mixer से इसको अच्छे से फेट लेती हूं अच्छे से हमें इसको फेट लेना है थोड़ा दूद और डालना है तो टोटल फ्रेंट से हमारा एक कप के करीब दूद लग गया है अच्छे से हमें इसको फेट लेंगे जो हम नॉर्मल केक बनाते हैं वैसा हमें बेटर चाहिए जिसे इतली डोसा बनाते हैं वैसा हमें बेटर चाहिए इसका यह देखे इस तरह का होना चाहिए थोड़ा और मैं विला लेती हूं इतना सा बच गया है दूद ज्यादा पतला नहीं करेंगे इसको और एक बार यह आप अपने घर पे बना के जुरूर ट्राइ कीजिएगा बड़े भी इसको बहुत ज्यादा पसंद करते हैं जुरूरी नहीं है कि हम बच्चों के लिए ही बनाए हम अपने लिए भी बना सकते हैं बहुत ही ज्यादा यह मज़ेदार के लगता है एक बार आप जुरूर बना के ट्राइ कीजिएगा यहीं मानिए बच्चे बड़े सभी को बहुत ज्यादा पसंद आएगा तो इसी तरह का बेटर होना चाहिए जो मैंने अभी आपको दिखाया है तो यह बेटर हमारा र फैला लें और अभी हमें क्या करेंगे टीशु पेपर लेंगे पहल freaking Extra तुबारा वह मैंने हैं की जितना भी हम केक बनाएंगे इसी पेंद से बनाएंगे और घीए मेंदोबारा नहीं लें नहीं है नहीं है एक चंप से पूरा केक बनाएंगे अग दम बीच में डालेंगे केंटर में हमें इसको डालना है पूरा एक चमच हम इसमें डाल देंगे इसी का मेजरमेंट रखना है तो इसी चमच का एक चमच से हम बनाएंगे ना तो केक हमारे सारे एक जिसे बनेंगे चोटे बड़े नहीं बनेंगे और अपने आप ये फेल जाता फेलाने की जूरत नही की सीची से पक क्छुका है तो अभी इसको हम पलत लेंगे बहुत साउधने से आपको पलत ना हैं और इसको भी कुछ आधा मिट के करीब हैं ज्यादा हम इन नहीं पकाना है दो सरे वाले अश्या को आधा मिंट ही पकाएं गे तो यह देखे फ्रेंट यहां आदा मिंट हो चुका है अभी हम इसको निकाल लेते हैं प्रेंशे हटा देंगे निच्ची वाले इस्यों को शिरुप आदा मिंट पकाना है और फिर से मैं देख वे मेजर्मेंट बता रहे हूं इसजों सेंटर में हमें यह चंमच का पैटर कjsk متराख डाल देना है तो एक ही चंमच से हमी डालना है। जिससे हमारे केउर्म मिली अच्छे प Assistant s smile 一 career और दिखने में अच्छे लगें और इसको भी हम ठके 3 मिन के करीब पका लेंगे गेस को मीडियम लोग फ्लेम भी रखना है अगर हाई फ्लेम कर देंगे तो जल जाएगा अच्छे से नहीं पकेगा तो देखे इसमें भी कितने से यह देखिए चेद से दिख रहे हैं बबल से दिख रहे हैं तो यह भी हमारा अच्छे से फूल चुका है इसको भी हम पल्ट लेंगे delivered नहीं गेहं काटक हुंके मेंड़ के नेतर रही है इन सबस्काइब नें लिए है अभी क्शिद्हटे हो देखिक काटक करकोदेगे के इसे पर हम यह अर्शीज का चोलेट डाल देंगे अप को और भी चोलेट फ्लेवर ले सकते हो जो भी आपके पास एवेलेबल है यह अर्शीज ले रही हूं चोलेट की जगए कि इसे बहुत अच्छा फ्लेवर आएगा यह चोकलेट बचोग बहुत जाद आच्छी लगेगी आप सबके लिए बहुत सबको यह अर्शिस पसंद है अगर आपके पास यह नहीं है तो चोकलेट को पंगलाके भी आप इसको इस टाइम यूज कर सकते हो और ऐसे अच्छे सी इसमें लगा देंगे और अभी जो दूसरा केक है इस पर रख देंगे तो यह देखे फ्रेंट्स यह हमारा डोरा केक बनके रेडी हो गया इस पंची टाइप का डोरा केक बना है यह देखे एक बार आप जुरूर बना के ट्राइ कीजिएगा आपको अच्छी अमने फैला दिया है अभी हमें दूसरा इस पर लगा देंगे तो ऐसे ही सभी को हम बना लेंगे दुर्ण शारा मैं बना के दिखाओंगे तो बहुत लंबा वीडिया बन जाएगा और आशे हमें बना लेंगा आपको बना लिया है और अभी मापको यह कट करके द आपके बच्चे बहुत ज्यादा इसको पसंद करेंगे, मिठाई से ज्यादा इस केग को पसंद करेंगे, तो यह देखे अंदर से आप देख सकते हो, अगर आपके पास यह अर्सीस नहीं है, तो ऐसे भी आप बना के खाओगे, तो बहुत ज्यादा मुझदार लगेगा, तो जड़ीर